उन्होंने कहा कि कैसी अतिशय दुख रूपी माया ये है। बोले महाराज जा बस जीव परा भवकूपा, ये भवकूप में गिर गया। महाराज कई बार हमने देखा है कि कूप में गिरा हुआ व्यक्ति पहली बात तो अपने पुरुषार्थ से निकल नहीं पाता है, और कई बार पुरुषार्थ करने के बाद भी ऊपर तक पहुंच जाए और गिर गया, ऊपर तक पहुंच जाए और गिर गया। एक हमारा मित्र कुएं में गिर गया था बचपन में। अब हम लोगों के पास रस्सी नहीं थी, हम भी वहीं थे। उसने बड़ा पुरुषार्थ किया और ऊपर चढ़ करके तो आ गया, और ऊपर चढ़ करके आया और ऊपर जगत में एक वृक्ष था जिसकी डालियां नीचे की ओर लटकी हुई थी थोड़ी। उस वृक्ष को पकड़ करके सोचा अब तो ऊपर आ गया हूं, और पूरा जोर दिया उस वृक्ष को पकड़कर चढ़ने का। वृक्ष उखड़ गया और धड़ाम से नीचे चला गया, वृक्ष ही उखड़ गया। और जब वो नीचे गया तो इतनी चोट लग गई कि चढ़ने लायक नहीं रहा। पहले तो पुरुषार्थ करने का सामर्थ्य लगता था, बाद में पुरुषार्थ करने का भी सामर्थ्य नहीं रहा। ऐसे हम लोगों के जीवन में होता कि संसार से निकलने का प्रयास तो करते हैं जवानी तक, और बुढ़ापे में आकर के ऐसी चोट खाते हैं कि फिर उठने की भी हिम्मत नहीं पड़ती कि अब इस भवकूप से क्यों कैसे निकले। कोई रास्ता नहीं दिखता, कोई युक्ति नहीं दिखती है। इसलिए हमारे संत प्रवर तुलसीदास जी महाराज ने राघवेंद्र सरकार के मुखारविंद से।